दर्शकों, कल हमने आपको बताया था कि किस तरह से बालाघाट ज़िले में रामपायली स्थित एक कन्या स्कूल में एक शिक्षक द्वारा जो विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों को जातिगत नामों से, जाति के नाम से उन्हें वो बुलाते और उन्हें अपमानित करते, किस तरह से तमाम सारी बातें वो कह रहे थे। और इसके खिलाफ बच्चों ने 6 दिसंबर को एक बड़ी रैली की, बड़ा जुलूस निकाला। बहुत ज़्यादा प्रताड़ित थे बच्चे, अपने पेरेंट्स से उन्होंने शिकायत की थी, बाद में उन्होंने शिक्षक से भी शिकायत की, अपने प्रिंसिपल से भी शिकायत की और उसके बाद उन्होंने प्रशासन को भी उन्होंने शिकायत की और वहाँ के पुलिस प्रशासन को उन्होंने ज्ञापन सौंपा। इस तमाम कार्रवाई के बाद में जब तक हमने इस खबर को नहीं दिखाया तब तक भी प्रशासन नहीं जागा था। जैसे ही हमने इस खबर को दिखाया, प्रशासन जाग गया और उन तक ये बात पहुंची, जिला शिक्षा अधिकारी तक ये बात पहुंची और उसके बाद उन्होंने अपनी जांच टीम वहां पर भेजी। जब जांच टीम वहां पहुंची तब लड़कियां, ये जो लड़कियां जिन्होंने शिकायत की थी, वो लड़कियां वहां पर धरने पर बैठी थी और जांच टीम ने उन्हें समझाने का प्रयास किया। आप देखिए,
बात को समझो, नहीं होता तो आप फिर से आंदोलन कर सकते हैं।
एक मिनट, मैं एक बात कहना और चाहूंगी, जैसे आप बोल रहे 2 दिन, कल का टाइम है ना?
नहीं, सुनो ना एक बात, एक मिनट बेटा।
तो
हाँ। देखो देखो देखो, जो भी हुआ है उस व्यक्ति की गलत और दूषित मानसिकता से हुआ है ना, तो उस व्यक्ति को सबक सिखाना जरूरी है, है कि नहीं? और साथ ही साथ आपकी शिक्षा भी प्रभावित नहीं होना चाहिए, है ना? तो सर ने जैसा कहा एक बिंदु पहला कि वो कल से इस शैक्षणिक शिक्षा के परिसर में आपको नजर नहीं आएंगे।
परिसर में नजर नहीं आएगा,
और इसके बाद फिर देर रात तक ये घटनाक्रम चलता रहा और लड़कियों को समझाने की पूरी कोशिश होती रही। कई नेता भी वहाँ पर अलग अलग पार्टियों के, बहुजन समाज पार्टी के नेता सचिन बौद्ध, इसके अलावा भीम आर्मी के कुछ नेता भी वहाँ पर पहुँचे। उन्होंने इस पूरे मामले को उठाया, तब कहीं जाकर इस प्रशासन पर ये दबाव बना और देर रात उस शिक्षक को निलंबित किया गया, उसके खिलाफ जांच जो है वो जारी कर दी गई।
राजीव वैष्णव के द्वारा जो यहाँ पर आपके साथ जातिगत प्रताड़ना का कार्य किया गया था वो अपराध है, उस अपराध को सत्य पाया गया, इसमें लिखा है, ठीक है, ये मैंने ही लिखा है ये, ठीक है, सत्य पाया गया। उनकी जांच कमेटी के 2 सदस्य थे, एक मरसकोला जी जो ब्लॉक शिक्षा अधिकारी है, विकासखंड शिक्षा अधिकारी है, और साथ ही दूसरे बीआरसी जो है शरणागत जी, 2 कमेटी सदस्य जिन लोगों ने जांच को सही पाया। और साथ ही साथ इसी के आधार पर उसके ऊपर आपराधिक प्रकरण दर्ज होगा। पीआई साहब ने कहा है कि प्रतिवेदन जो है जिला शिक्षा अधिकारी वहां से देंगे। इसके आधार पर, इसके बिना पर ये ग्राउंड है कि आप लोगों ने शिकायत की थी वो सच है, तो अब इसके आधार पर वो वहां से प्रतिवेदन देंगे कि मेरी कमेटी जो मेरे द्वारा भेजी गई, जिला शिक्षा अधिकारी के द्वारा जो कमेटी यहाँ भेजी गई थी उसने जांच की और जांच में उसको दोषी पाया गया। उनकी जांच की रिपोर्ट मेरे सामने आ चुकी है। अब इसके आधार पर मैं इस बात की अनुशंसा करता हूं कि उस व्यक्ति ने महापुरुषों के सम्मान में गलत शब्द की असंवैधानिक बातें कही, एक शिक्षक को शोभा नहीं देता, ये गैरकानूनी है। छुआछूत को बढ़ावा देने का काम आर्टिकल 17 के तहत किया, वो गैरकानूनी है इसके तहत। और एट्रोसिटी, एक वर्ग विशेष को जातिगत दुर्भावना के गलत शब्द कहना, ये SC ST अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण कानून 1989 के तहत अपराध है। तो इस दिशा में उनके ऊपर अपराध पंजीबद्ध होगा, लेकिन कब? जब जिला शिक्षा अधिकारी अपना प्रतिवेदन इसके अगेंस्ट में देगा, तो इसके आधार पर देगा वो। तो आपका जो संघर्ष था सम्मान स्वाभिमान की लड़ाई का, वो कामयाब होता है। आप लोगों को धन्यवाद। ये इस जज्बे को कायम रखना और हर स्तर पर जब भी आपके साथ अन्याय, अत्याचार, शोषण, उत्पीड़न होगा, ये अपनी आवाज इसी तरह से बुलंद करना।
इस पूरी घटना को हमारे जो संवाददाता हैं अंकित सरकार ने रिपोर्ट किया, हमें आज की स्थिति क्या है ये हमें बताया। आप देखिए।
इस वक्त मैं हूं शासकीय उच्चतर माध्यमिक कन्या विद्यालय रामपायली में और लगातार 2 दिनों से चल रहा जो घटनाक्रम है, सबसे पहले दिन 6 दिसंबर को जन आक्रोश रैली यहाँ छात्रों के द्वारा निकाली गई, जिसमें राजीव वैष्णव मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। मामला बता दूं मैं आपको कि राजीव वैष्णव शिक्षक के द्वारा जातिगत रूप से छात्र छात्राओं को अपमानित करने का मामला प्रकाश में आया है और लगातार कल 7 दिसंबर को छात्र छात्राएं धरना बैठी थी, दिन भर धरना प्रदर्शन चलता रहा। हम लगातार 2 दिन से यहाँ कवरेज कर रहे हैं और हमारी खबर का जो असर है, यहाँ पर हमारे द्वारा जिला शिक्षा अधिकारी से बात फ़ोन पर चर्चा हुई, जिसमें जिला शिक्षा अधिकारी को इस मामले को लेकर अवगत कराया गया, जिसको संज्ञान में लेते हुए जिला शिक्षा अधिकारी के द्वारा अपनी जांच टीम को यहाँ पर भेजा गया, जांच की गई, जांच प्रतिवेदन बनाया गया। रात्रि 9 बजे जांच प्रतिवेदन बना, उसके पश्चात निलंबन की कार्रवाई रात्रि 10 बजे लगभग पूर्ण की गई और राजीव वैष्णव शिक्षक को निलंबित किया गया।
तो दर्शकों, हमारा उद्देश्य सिर्फ इतना है कि इस प्रकार की घटनाएं बहुत सारे शैक्षणिक संस्थानों में होती रहती हैं। वो वहाँ जो बच्चों को प्रताड़ित करते रहते हैं, जो जातिवादी मानसिकता के जो शिक्षक होते हैं, कर्मचारी होते हैं या अधिकारी होते हैं, वो अपने संस्थान में निचले तबके के जो कर्मचारी होते हैं उन्हें, या फिर वहाँ अगर स्टूडेंट्स हैं उन्हें वो प्रताड़ित करते रहते हैं। कई बार बच्चे जो है इसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते, अपने पेरेंट्स तक को भी नहीं बता पाते और अंदर ही अंदर वो घुटते रहते हैं। और कई बार इसकी जो परिणति होती है बहुत ही भयावह होती है। कई बार बच्चे आत्महत्या को भी प्रेरित हो जाते हैं। इस प्रकार की घटनाओं पर हमें समय रहते सचेत हो जाना चाहिए। समय रहते अगर इस पर आवाज़ उठाई जाएगी तो निश्चित रूप से इस प्रकार की घटनाओं पर रोक लगेगी और ऐसी जो मानसिकता है, इस मानसिकता को भी लोग बदलने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।